है है हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी मेरा नाम रक्ष्माइभ और यूटूब चैनल में आपका अपका अभागत हैंच-व्याक मेरे मेरा काफी है भी हो गया है आज क्योंकि मैंने सब्सक्राइब बनाए थे तो आलो के पराध्ये काफी बच्चों को पसंद होते हैं तो पेट बल खालेते हैं तो अब संप आप बडाऊंगी और लंच में केल मैं नमकीन चावल यानि कि फुलाओ बनाने जा रही हूं और वहीमया सासरा करना चाहते हूं मैं रखाओं किसते हैं ऐसावल बनाते हूं तो चलिए बनाते हैं तो गाइज मैंने हाँ पर चावल बनाने के लिए सारा समान तयार कर लिया है और आज मैं आपको जैसे मंदिरों के भंधारे में नमकीन चावल बनाया जाते हैं बिना लहसुन प्याजवाले उसी तरीके से यहाँ पर मैं चावल बनाऊनी बिना लहसुन प्याजवाला और यहां पर मैंने कुछ खड़े मसाले लिये हैं, आलू लिया है, टमाटर लिया है, और कोचे हरी मिर्च हैं, और कड़ी पत्ते लिये हैं, तो काफी टेस्टी लगते हैं यह, कहते हैं कि बिना लहसन प्याज का अच्छा नहीं लगता, बट मुझे तो हमारे घर में तो काफ जी बज़रा बनाई जाती है, या फिर नमकीन चावल बनाई जाते हैं, उनका नहीं होता है, लेकिन फिर भी कितने टेस्टी लगते हैं, तो आप एक बार ज़रूर ऐसे बना कर देखें, और यह काफी टेस्टी लगते हैं, तो यहां मैंने कुकर में तेल डाल दिया है, और अब इनको थोड़ा सा मैं ऐसे भूंके, और अब इसमें मैं खड़े जो गरम मसाले हैं, उनको एड़ कर दूँ, तो काफी टेस्टी लगते हैं, और मुझे तो मंदिर वाले चावल, मंदिर वाली सबजी काफी पसंद है, तो मैं कभी-कभी मेरा मन होता है, तो मैं इसी तर अब मैं इसमें मसाले एड़ करूँगी, यहां देखे, यह अच्छी से भून गए हैं, और इनको भूनने के बाद यहां मैंने हल्दी पावडर एक चमच, और अब इसमें एक चमच में मिर्ची पावडर डालूँगी, बच्चों को भी मेरे काफी पसंद है, चावल, मैं रोज-रोज तो नहीं बनाती हूं, बट कभी-कभी एक हफ्ते में एक बार बना लेती हैं इस तरीके से, और यहां मैंने खुछी करम मसाला भी एड़ किया है, आब इनको सबको अच्छी से मिला लूँगी मैं, मसाला काफी हमारा भुन गया है और अब इसमें टमाटर एड़ करना है, तो यह दिखिए, मैंने हरी मिर्च भी इसमें डाल दी है, टमाटर एड़ कर दिया, और अब अच्छी से मसाले में टमाटर को हम भुनेंगे, मसाले में अच्छे से ये भुंजाने चाहिए गल जाने चाहिए टेमाटर इतना भुंणा है हमें और गैस का फ्लेम लो रखना है जिससे कि हमारे टेमाटर अच्छे सी गल जाए और इसमें अब स्वाध के अमसार आपको नमक डाल देना है जितना आपको चावल लेना है यानि कि जैसे मैंने दो गलास चावल लिया है तो तीन गलास में उसमें पानी डालूंगी तो काफी अच्छी बनते हैं चावल और ये देखें मैंने थोड़ा सा इसे ढख दिया है एक से दो मिनट और अब इसको वापस चलाओंगी तो ये आलू डाल दूँगी आलू को भी 2-3 मिनट ऐसे ही मसाले में अच्छी से भूनना है भूनने से क्या होता है थोड़ा टेस्ट और बढ़ जाता है हलका हलका अगर आलू भी भून जाएगा तो एक दो मिनट ऐसे ही आप इस तरीके से चलाते रहिए और बस फिर उसमें आप चावल डाल दीजिए हमारे अच्छी से भून चुके हैं अब मैं इसमें चावल एड़ कर दूँए यहां फर क्या हुआ है कि मैंने एक खास्ते फॉन पकड़ा हुआ है तो अब इसमें मैंने दो ग्लास चावल में तीन ग्लास पानी को डाल दिया है क्योंकि एक ग्लास में हम एक ग्लास जब चावल लेते हैं या एक कटूरी हमें चावल लेना होता है तो उसमें डेड़ ग्लास पर हमें पानी डालना होता है उसी ही तरीके से मैंने आपर दो ग्लास चावल लिये थे तो मैंने आपर तीन ग्लास पानी डाल कर इसको बंद कर के करणाओ के फिर कि बढ़ने के बाद हमें गैश आफ कर देनी हैं और गैशो कर देने के बार हमें सीटी को अपने आफ ही निकल जानेों के की कुकर का जो प्रेसर था वह अ खोल लूँगी और यह देखिए हमारे भंडारे स्टाइल चावल बनकर रेडी हो गए हैं तो यह काफी अच्छे बने हैं और यह खाने में ही उत्रा ही टेस्टी लगते हैं तो यह देखिए आप भी इसी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राइब करें और यहां हमारे भंडारे वाले चावल बनकर रेडी हो गए हैं तो आजाएए और आप भी खा लीजिए यह दिखने में जितने अच्छे लग रहे हैं उतने खाने में भी टेस्टी हैं कि देखिए तो अब मैं बच्चों को भी सर्व कर देती हूं आप भी खा लीजिए तो गाइस मैं अब आ गई हूं छत पर और यह देखिए तो मैंने सुचा थोड़ी देर में छत पर बैठ जाती हूं और काफी अच्छा मौसम हो गया है अब बच्चों को मैं चावल बना के नीचे दे कर आई हूं वो खा रहे हैं सिवम को भी चावल काफी पसंद है नमकीन चावल और वो वैसे तो खाना मैं उसे अपने हाथों से ही खिलाती हूं बट क्या है न उसे चावल अपने हाथ से ज्यादा अच्छी लगते हैं खाने तो वो आधे खाता है आधे फैलाता है तो इसलिए वो नीचे आराम से बैठ बढ़ने बैठ गया और दूसरा सो गया इसको सुला दिया है मैंने और यह देखी सो गया है और स्ट्या पढ़ रही है तो आप प्रूब को कैसी लगी मेरी वीडियो लाइक ज़रूर करें